दलजीत कौर, जी हाँ, दलजीत कौर दूसरी शादी करने जा रही हैं। और शालीन भानोट से जब इस बारे में पूछा गया तो शालीन भानोट ने साफ मना कर दिया कि मुझे कुछ आइडिया नहीं है इस बारे में और डेफिनेटली मैं दलजीत से बात करूंगा और हमारी बात होएगी। लेकिन दलजीत ने एक बहुत ही बड़ी बात का खुलासा किया है। दलजीत ने ये कहा है कि शालीन को आए हुए इतना टाइम तो हो गया, लेकिन अभी तक शालीन ने अपने बेटे से भी बात करने के लिए, मतलब जेडन से भी बात करने के लिए एक बार फ़ोन नहीं किया है, एक बार हाल चाल लेने की कोशिश नहीं की है। आपको बता दें कि दलजीत और शालीन दोनों ही एक दूसरे से 2014 में ही अलग हो चुके हैं। पाँच छः साल की शादी थी इन लोगों की, एक बेटा भी है और अब भी ये दोनों अलग हो चुके हैं और दलजीत अब दूसरी शादी करने जा रही हैं, जहां पे दलजीत अपनी दूसरी शादी के लिए काफ़ी एक्साइटेड हैं और जिनसे वो शादी करने जा रही है वो भी ऑलरेडी उनके दो बच्चे हैं। तो दलजीत को ऐसा लगता है कि वो एज अ फादर बहुत अच्छे हैं और आ, हमारी बॉन्डिंग बहुत अच्छी है। हम हस्बैंड वाइफ बने या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बने, इससे पहले आ, हम एक पेरेंट्स हैं, मतलब जिनसे वो शादी करने जा रही है निखिल पटेल वो और दलजीत कौर खुद की, हम एक पेरेंट्स हैं और हम पेरेंट्स की तरह खुद को देखते हैं और बहुत अच्छा लगता है। लेकिन शालीन भानोट पे उन्होंने कहा कि शालीन ने अभी तक एक बार भी कॉल करके हमसे कुछ नहीं पूछा है, हमसे कोई बात नहीं करी है। तो ये थोड़ा सा आ, समझने वाली बात है कि शालीन भानोट कब बात करेंगे दलजीत से और कब अपने बेटे से बात करेंगे। चलिए, जो भी अपडेट होगा मैं आप लोग के साथ शेयर करती रहूँगी। मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। चैनल पे आए हो तो लाइक से सब्सक्राइब करके जाना।